तो मेरा नाम है धीरेन्द्र और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पे। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं बजट एंड Budgetary Control के practical क्वेश्चंस करने वाले हैं। यहाँ पर बात करने के जो कि Flexible Budget का क्वेश्चन होता है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है क्वेश्चन, खासकर Bcom में तो पूछा जाता है ये बहुत ज़्यादा। तो अगर वैसे इसके मैंने ऊपर एक Flexible Budget कैसे बनता है उसके ऊपर एक वीडियो बना रखी है मैंने, और आपको मैं डिस्क्रिप्शन लिंक दे देता हूँ और आप वो जाके देख लेना। तो आज की हम पहले हम समझते हैं कि इस क्वेश्चन के थ्रू कि बजट, Flexible Budget बनता कैसे है। जैसे कि लिखते हैं, अब यहाँ पर लिखा हुआ है द एक्सपेंसेस बजटेड प्रोडक्शन दस हज़ार यूनिट्स की एक फैक्ट्री में बजटेड हमने करी है प्रोडक्शन की दस हज़ार यूनिट्स बनानी है। यहाँ पर दे रखा है जैसे कि मटेरियल दे रखा है, लेबर दे रखी है हमारे सामने per unit, per unit cost होती है हमेशा, वेरिएबल ओवरहेड, फिक्स्ड ओवरहेड दे रखी है, फिर दे रखा है डायरेक्ट वेरिएबल ओवरहेड, ठीक है, सेलिंग एक्सपेंस दे रखे है दस परसेंट में फिक्स है, डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस दे रखे है बीस परसेंट फिक्स्ड है उसके अंदर, और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस दे रखे है जिसमें पचास हज़ार के है वो पाँच रुपये की पर यूनिट कॉस्ट है। टोटल लिख रखा है यहाँ पर सेल्स कॉस्ट हमारी हुई है एक सौ पचपन यूनिट। हमें लिखा गया क्वेश्चन में prepare a budget for production आठ हज़ार यूनिट्स और छः हज़ार यूनिट्स। क्या होता है देखो Flexible Budget क्या होता है, Flexible Budget में क्या करते हैं कि हम अलग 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 यूनिट्स के थ्रू हम बजट बनाते हैं ताकि हम देख सकें। जरूरी नहीं है कि दस हज़ार यूनिट की हमने फिक्स करा है तो उतने ही हम चेक करेंगे, भाई इसके आगे पीछे भी चेक करेंगे। दस हज़ार यूनिट्स की तो बनाए हमने, लेकिन उससे उसके आगे पीछे भी हो सकता है कि आठ हज़ार यूनिट्स की बन जाए, हो सकता है छः हज़ार यूनिट्स बन जाए। वो दोनों चेक करेंगे ताकि हम समझ पाए कि हमारी फ्लेक्सिबल, हमारी जो बजट है वो किस तरीके से उसकी कॉस्ट हमारी बैठती है। तो देखते समझते हैं कि कैसे हम बनाते हैं। जैसे कि यहाँ लिखते हैं हम पर्टिकुलर्स लिखेंगे टेन थाउजेंड यूनिट्स, ठीक है। पहले टेन थाउजेंड यूनिट्स के हम थ्रू हम चेक करेंगे अपनी कॉस्ट कितनी होगी। आठ हज़ार यूनिट्स बनेगी तो उसकी कॉस्ट कितनी होगी, और छः हज़ार यूनिट्स बनेगी तो उसकी कॉस्ट कितनी होगी। यहाँ पर लिखेंगे पर्टिकुलर्स। तो मटेरियल दे रखा था सबसे पहले, तो मटेरियल लिखेंगे। यहाँ पर हम लिखेंगे कॉस्ट पर यूनिट, हर एक में कॉस्ट पर यूनिट और अमाउंट का फंक्शन बनेगा। तो मटेरियल हम लिखेंगे जैसे कि मटेरियल था सत्तर रुपये पर यूनिट। पर यूनिट का मतलब कि जैसे कि एक पीस मैंने बनाया तो उसकी कॉस्ट कितनी है, तो उसके हिसाब से अगर मैं पूछूँ कि आठ हज़ार यूनिट्स बनाए उसकी कॉस्ट कितनी होगी तो हम बता सकते हैं ना। तो सत्तर रुपये यूनिट पर होती दस हज़ार यूनिट्स की हमने प्रोडक्शन अगर करेंगे तो कितनी कॉस्ट हो जाएगी, सात लाख रुपए। ऐसे ही अगर आठ हज़ार यूनिट्स की प्रोडक्शन करेंगे तो सत्तर से मल्टीप्लाई कर दो आठ को, सत्तर से छः से मल्टीप्लाई कर दो, इस तरीके से करना है। तो मटेरियल लिख दिया, फिर उसके बाद लेबर लिख दिया ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर कॉस्ट। यहाँ तो समझ में आ रहा है कि हर एक को मल्टीप्लाई कर देना है, बस आपने जितनी यूनिट्स की कॉस्ट है उसके साथ मल्टीप्लाई करके हमने लिख देना है और हमारे पास उसकी अमाउंट आ जाएगी, ठीक है। वेरिएबल ओवरहेड, वेरिएबल ओवर, अच्छा यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि हर एक में फिक्स ही है, सत्तर पे यहाँ भी है, सत्तर यहाँ ही है, है ना, हर जगह सत्तर सत्तर ही है, क्योंकि कॉस्ट पर यूनिट तो एक ही है ना, हमने तो कॉस्ट पर यूनिट देखना था। वेरिएबल ओवरहेड देखो बीस रुपये पर यूनिट थी, मल्टीप्लाई करना है बस।
यहाँ पर लिखा हुआ है डायरेक्ट ओवरहेड, वो भी देखो पाँच रुपये बढ़नी, पर यहाँ पर आपने सब देखा है फिक्स्ड ओवरहेड, इसको आपने ध्यान से समझना है। जैसे कि आप देखो फिक्स्ड ओवरहेड क्या लिखा होता है, एक लाख रुपए, एक लाख रुपए दस हजार यूनिट्स की प्रोडक्शन के हिसाब से हमने कॉस्ट निकाली थी, क्योंकि पर यूनिट कॉस्ट निकाली थी तो पर यूनिट सेम ही होती है। अगर आपके सामने वो वेरिएबल कॉस्ट है, वेरिएबल कॉस्ट अगर आपके सामने है तो वो हर जगह सेम होती है, क्योंकि जितनी प्रोडक्शन मैं करूँगा बस उसके हिसाब से वो मल्टीप्लाई होकर बढ़ जाएगी। लेकिन फिक्स्ड कॉस्ट जो होती है वो सेम रहती है पूरी टोटल कॉस्ट, चाहे मैं दस हज़ार की प्रोडक्शन करूँ, चाहे मैं बारह हज़ार की करूँ, चाहे मैं जितनी मर्जी करूँ। भाई अगर मुझे भाई बिजली का बिल देना है तो फिक्स्ड ही है वो, क्या बदल जाता है वो कि अगर मैं ज़्यादा प्रोडक्शन करूँगा तो कम हो जाएगा बिल? नहीं ना। इसलिए फिक्स्ड ओवरहेड जो कॉस्ट है जो हमें दे रखा दस पर यूनिट, हमने यहाँ लिख देंगे एक लाख, पर यहाँ भी एक लाख ही लिखेंगे आठ हज़ार यूनिट्स में भी। बस क्या होगा, अब एक लाख से हम जब आठ हज़ार को डिवाइड करेंगे तो हमारी जो कॉस्ट पर यूनिट है वो बढ़ जाती है, क्योंकि एक लाख तो एक लाख है अमाउंट है ही हमारे पास, लेकिन जो आठ हज़ार जब डिवाइड करेंगे तो प्रोडक्शन घट गई है हमारी, तो कॉस्ट हमारी जो पर यूनिट है वो बढ़ी हुई दिखाई देगी। तो एक लाख एक लाख लिखना है यहाँ पर सेम, पहले हम क्या लिख रहे थे पर यूनिट कॉस्ट सेम लिख रहे थे, पर यहाँ पर फिक्स्ड कॉस्ट में अमाउंट जो सेम है होगी और उसके हिसाब से पर यूनिट कॉस्ट खुद निकालेंगे हम, उसको डिवाइड करके, और देखते हो आप जब बढ़ी हुई दिखाई देगी आपको, क्योंकि जो प्रोडक्शन घट रही है लेकिन कॉस्ट हमारी एक लाख ही है, बल्कि घटनी चाहिए थी, लेकिन वेरिएबल कॉस्ट में अगर जैसे घट रही थी, देखो प्रोडक्शन देखो मटेरियल देखो घट रही थी कॉस्ट, लेकिन फिक्स्ड तो भाई फिक्स रहती है, इसलिए उसकी पर यूनिट कॉस्ट बढ़ जाती है। ठीक है, सेलिंग एक्सपेंसेस देखो, सेलिंग एक्सपेंस लिखा होता कि दस परसेंट फिक्स थे तो उसको अलग अलग करके दिखा देंगे कि भाई फिक्स्ड कॉस्ट, जैसे को बताया मैंने कि फिक्स्ड कॉस्ट तो भाई फिक्स रहेगी, लेकिन वो दस हज़ार के हिसाब से आप पहले बनाओगे, दस हज़ार यूनिट के हिसाब से फिक्स्ड कितनी लिखी हुई थी, दस परसेंट फिक्स्ड होगी, तो दस परसेंट फिक्स्ड होगी, इसका मतलब क्या है, देखो सेलिंग एक्सपेंस कितने दे रखे थे आपको, तेरह रुपये पर यूनिट कॉस्ट थी, या तेरह रुपये अगर पर यूनिट कॉस्ट थी, उसमें से अगर दस परसेंट फिक्स्ड है तो कितनी फिक्स्ड होगी, वन पॉइंट थ्री है ना, one point three per unit cost fix होगी दस हज़ार यूनिट्स पे, देखो लिख दिया मैं वन पॉइंट थ्री जीरो, तेरह हज़ार पे होगी, दस हज़ार का मल्टीप्लाई तेरह हज़ार पे आ गया। अब क्या ये तेरह हज़ार पे फिक्स नहीं रहेगा हर जगह पे? बिल्कुल रहेगा सर, इसलिए देखो तेरह हज़ार पे यहाँ भी लिखा हुआ है, तेरह हज़ार पे अगला भी लिखा हुआ है, तेरह हज़ार पे हर जगह लिखा हुआ है, और लेकिन कॉस्ट पर यूनिट उसके हिसाब से बढ़ती जा रही है, है ना, वन पॉइंट सिक्स थ्री हो रहा है, टू पॉइंट वन सेवन हो रहा है। फिर वेरिएबल, भाई सर वेरिएबल तो सर आपकी बदलती रहेगी, आपने एक बार निकाल दिया, जैसे कि आप तेरह को माइनस कर दो वन पॉइंट थ्री से, तो बाकी बच गई वेरिएबल ग्यारह पॉइंट सत्तर।
तो उसको दस हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितनी आ जाएगी सर? सर एक लाख सत्रह हज़ार रुपये आ जाएगी। क्या एक लाख सत्तर हज़ार रुपये सेम रहेगी? नहीं नहीं सर, ये तो वेरिएबल है, वेरिएबल थोड़ी सेम रहती है। तो क्या करना है, ग्यारह पॉइंट सत्तर पे हर जगह लिखना है पर यूनिट कॉस्ट और मल्टीप्लाई कर देना है यूनिट्स के हिसाब से। क्लियर हो रही बात? ऐसे ही करना है। डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस देखकर ना बीस परसेंट फिक्स क्या करना है, जो पर यूनिट लिखा हुआ था सात रुपये, सात रुपये को बीस परसेंट करो तो वन पॉइंट फोर्टी आता है, उसको लिख दिया ऐसे, और देखो हर जगह ऐसे ही हो रहा है। ठीक है, वेरिएबल की जो पर यूनिट कॉस्ट है वो सेम रहती है, पर फिक्स्ड कॉस्ट में जो अमाउंट है वो सेम रहती है। जैसे कि अगर आपको बिजली का बिल देना है, आपको रेंट देना है, वो थोड़ी बदल जाएगा। तो उसके अगर आपने दस हज़ार यूनिट्स पे आपको इतना रेंट देना है तो भाई उतना ही देना है, बस वो पर यूनिट हम बाद में निकाल रहे हैं इसमें, लेकिन वेरिएबल में पर यूनिट सेम रहता है, क्योंकि मैं जितना भैया जितना मैं आपको सामने प्रोडक्शन करूँगा उतने ही तो मटेरियल यूज़ करूँगा, उतने ही तो लेबर यूज़ करूँगा, ज़्यादा थोड़ी कर लूँगा, कम हो रही तो कम करूँगा, ज़्यादा हो रही ज़्यादा करूँगा। तो इसके हिसाब से हमने टोटल कर देना है और आपके सामने आंसर आएगा। ठीक है, सो होप आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा Flexible Budget क्वेश्चन कैसे करा जाता है। ये तो सिर्फ एक, एक क्वेश्चन था, इसके अलावा मैं और भी वीडियो लाते रहूँगा। अगर आपको अच्छी लगी है तो जरूर इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर दबाना ताकि आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहे, और कमेंट करके जरूर बताना कैसी लगी, ताकि और आपको और भी आपको ऐसी वीडियो चाहिए, वीडियो चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताना। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.